नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। जितने लोग भी नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आई है, जैसे आप लोग देख रहे होंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के वेबसाइट पर एक नोटिस जारी किया गया है। एक नौ तारीख को नोटिस, एक दस तारीख को नोटिस, लगातार दो नोटिसेस जारी की गई हैं। आज के नोटिस में क्या है कि जो ए एस आई की आगामी भर्ती आने वाली थी दो सौ तिरालीस पोस्ट के लिए, जैसा आप लोगों को बताया गया था, तो उसके लिए सबसे पहले दो सौ तिरालीस पोस्ट के लिए वैकेंसी आने वाली थी। इससे पहले टेंडर जारी किया गया था। वहां पर जब टेंडर जारी किया गया आयोग के द्वारा, तो सिर्फ एक कंपनी, कम से कम ये लिखा जाता है टेंडर में कि दो कंपनी आपके टेंडर में शामिल हों, तभी जाके वहां से टेंडर जो बोर्ड के जो भी आपके निर्देश होते हैं, जो भी उसके डायरेक्शन को फुलफिल करेगा, उसमें से दोनों को चूज की, दोनों में से किसी एक को चूज किया जाता है। यहाँ पे जब टेंडर निकाला गया तो सिर्फ एक कंपनी जो है इनको मिली थी। इस वजह से आयोग ने क्या किया, भर्ती बोर्ड ने, कि उसको फिर से निरस्त किया उस टेंडर को, और फिर से अब वेबसाइट पर आज ही से अपने यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि देखो <clears throat> यहाँ पे बोल दिया कि निर्गत यहाँ पे निविदा प्रस्तुत की गई मात्र एक कार्यदायी संस्था की निविदा प्राप्त करने के दृष्टिगत बोर्ड द्वारा पूर्व निर्गत आर एफ क्यू संख्या P R P B four online लिपिक संवर्ग इक्कीस बाईस इकतीस तीन दो हजार बाईस को निरस्त कर दिया गया था। ठीक है, सिर्फ एक कंपनी आने के वजह से। अब फिर से उसको पुनः जो है आपका जो टेंडर है वो शुरू हो गया है आपका दस छह तारीख दस छह से। तो ये ध्यान रखो कि फिर से आप कोई कंपनी को, क्योंकि क्या देखो हो क्या रहा है, भर्ती बोर्ड के अपने अपने जो हैं कि हमारे ये ये शर्तें हैं, अब उन शर्तों को जो फुलफिल कर रहा है तो भैया कोई कंपनी कर दे रही है। पिछली बार भी यही हुआ था। क्यों ऐसी समस्याएं आ रही हैं कि जब पिछली बार दो कंपनियां आपकी एन एस I T और टी सी एस दो मिली थी इनको, लेकिन भैया टी सी एस ने खुद इनसे सवाल जवाब कर दिया, कहा कि हमारी ये ये शर्तें हैं बोर्ड से, आप इसको फुलफिल करो तो करो, तो बताओ तो हम आपके साथ आए, अदरवाइज नहीं आए। ठीक है, और एन एस I T बेचारी सीधी साधी संस्था, उसने कुछ कंडीशन नहीं रखा, जो आपके बोर्ड की कंडीशन थी तो उसने कहा कि ठीक है आप जैसा कर रहे हो दाता, हम वैसे करते चले जाएंगे। इस वजह से टी सी एस हट गई और एन एस I T को मिल गया, और उसका भुगतान आप सभी लोग देख रहे हैं कि क्या हुआ है। ठीक है, और इस बार वाले में क्या हुआ कि जो आगामी भर्ती है उसके लिए जब निकाला गया तो इसमें कोई और पार्टिसिपेट ही नहीं किया, टी सी एस जान के नहीं पार्टिसिपेट की, करना इसको अपने मनमानी है तो क्यों हम जाएं। तो अब देखते हैं क्या होता है। अब अलग से टेंडर जो निकाले हैं कि इस बार कितनी कंपनियां इनके साथ आती हैं। ठीक है, तो अब सब कुछ भगवान भरोसे है कि कौन कौन सी कंपनी आती है और फिर किसको मिलता है। अगर किसी अच्छी संस्था को मिल गया तो भैया एग्जाम अच्छा खासा आपका कंडक्ट हो जाएगा। अभी तक तो कुछ कहा नहीं जा सकता है, जैसे कोई और नोटिस आती है तो आपके सामने मैं ज़रूर आऊँगा। साथ ही साथ जो बच्चे Typing की तैयारी करने में लगे भैया Typing ना छोड़ो, क्योंकि अभी अभी एक नोटिस और आपने देखा होगा कि जो विभागीय आपके पद थे, शायद एक सौ तिरसठ या चौंसठ पोस्ट थे, उनमें सत्तर लोग से पात्र पाए गए हैं। ये सी ए एस आई और एस आई का विभागीय परीक्षा हो रहा था, उसमें सत्तर लोगों की Typing का बारे में नोटिस आया कि उनकी Typing इस, इस मतलब डेट तो नहीं डिसाइड किया गया है कि उनकी Typing के लिए नोटिस आया कि भैया इतना हमें स्पीड चाहिए, इतना मिनट में ये होना चाहिए, इतना लेंथी आपका पैराग्राफ होगा, मैं स्पीड ऐसे काउंट होगी, एरर ऐसे काउंट होगी। जो ए एस आई एस आई के लिए बहुत पहले नोटिस आ गई थी, वो अभी आपके जो <clears throat> promotion वाले पोस्ट हैं उनके लिए आई है। तो कहीं ना कहीं ये बन रहा है कि आपका जो Typing है सत्तर लोगों का, इनका या तो इनका पहले हो जाए या आपका पहले हो जाए, या उसी समय हो जाए, आपके होने के साथ साथ कॉन्टिन्यूस इनको भी बुला लिया जाए। तो ऑलमोस्ट पंद्रह से अठारह के बीच में आपको Typing का जो भी इंफॉर्मेशन है हमें लगता है आपको मिल जाएगा। तो Typing वाले अपना कॉन्टिन्यूस Typing करते रहो, किसी चीज़ में और ना बजो, कोई और इन्फॉर्मेशन पर ध्यान ना दो, क्योंकि आपका जब Typing होगा जस्ट उसके अगले दिन ही स्टेनो हो जाएगा। और कुछ बच्चों के प्रश्न ये हैं कि क्या Typing और स्टेनो सर एक ही साथ होगा? नहीं, पिछली बार भी ऐसा नहीं हुआ था। Typing आपका पहले होगा, उसमें जितने बच्चे क्वालिफाई करेंगे फिर अगले ही दिन स्टेनो आपका कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद से स्टेनो में जो पास होते हैं अगर उनको पोस्टेज मिल गई कि जितनी जरूरत है, ठीक है, स्टेनो वालों की, तब तो ठीक है। नहीं स्टेनो वाले मिल पाते हैं तो फिर से आपका मेरिट डाउन करके स्टेनो के लिए खासकर हो सकता है बुलाया जाए। तो जो भी और इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगी हम आपके साथ साझा करेंगे। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।